सो क्वेश्चन नंबर नाइन हमको कह रहा है कि a car is going towards a vertical wall. तो एक कार है जो एक वर्टिकल वॉल की तरफ जा रही है। स्पीड है इस कार की टेन मीटर पर सेकेंड। ये सोर्स है और ये साउंड की फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर रही है फाइव हंड्रेड हर्ट्ज़ की। Person standing on ground behind the car, तो कार के पीछे एक पर्सन खड़ा हुआ है। इसको भी इस जो फ्रीक्वेंसी है इसकी वजह से यहाँ पे भी कुछ इसको साउंड सुनाई देता है। इसको एक्चुअल में दो फ्रीक्वेंसी सुनाई देती हैं। एक फ्रीक्वेंसी तो डायरेक्टली इसकी तरफ आती है कार से, है ना, और एक फ्रीक्वेंसी यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर इसको सुनाई देती है। तो the difference of the frequency, तो डिफरेंस ऑफ फ्रीक्वेंसीज हमको पता लगाना है कितना होगा। तो हम मान लेते हैं कि जो वॉल से रिफ्लेक्ट होकर फ्रीक्वेंसी आती है वो एफ टू है, और जो एक यहाँ से डायरेक्ट इसके पास जाती है वो एफ थ्री है। तो हम एफ थ्री निकाल लेते हैं पहले। फॉर्मूला क्या होगा, एफ थ्री यानी कि apparent frequency is equals to original frequency जो ये प्रोड्यूस कर रही है, इसको हम एफ नॉट मान लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एफ नॉट, ठीक है, ये ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी हो गई। मल्टीप्लाई बाय सी अपॉन सी। अब सी न्यूमरेटर में हम लोग प्लस माइनस करेंगे ऑब्जेक्ट की स्पीड। अब ऑब्जेक्ट ऑब्जर्वर की स्पीड, अब ऑब्जर्वर तो हमारा चल ही नहीं रहा, तो यहाँ पे सी का सी ही रह जाएगा। सी क्या है यहाँ पे, स्पीड ऑफ साउंड है। डिनोमिनेटर में सी प्लस माइनस करेंगे स्पीड ऑफ सोर्स। अब सोर्स कैसे मूव कर रहा है, सोर्स जा रहा है इससे दूर, तो इसको सुनाई देगी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी से कुछ कम कम फ्रीक्वेंसी। तो जब कम फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी तो प्लस करेंगे, और अगर ये इसकी तरफ जा रहा होता तो ज़्यादा सुनाई देती तो यहाँ माइनस करेंगे। आप ध्यान रखो बात। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा सी प्लस वी एस, ठीक है। ऐसे ही एक और फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी इसको जो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके आएगी। अब यहाँ पे पहुँचेगी कितनी फ्रीक्वेंसी, वही रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे पहुँचने वाली, क्योंकि अब ये जो वॉल है, ये अगर मैं इसको ऑब्जर्वर मान लूँ, वॉल को ऑब्जर्वर मान लूँ, तो इसकी तरफ आ रही आ रही है कार, तो जैसे हमने ये वाला फॉर्मूला लिखा था सेम यही फॉर्मूला लिखेंगे, बट यहाँ पे माइनस प्लस की जगह यहाँ पे माइनस आ जाएगा, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, क्योंकि ओवरऑल फ्रीक्वेंसी अब वॉल पे ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा की आएगी। अगर ओरिजिनल 500 की है तो वॉल के पास कुछ ज़्यादा की फ्रीक्वेंसी सुनाई देगी, क्योंकि जो कार है वो वॉल की तरफ आ रही है, ठीक है, और वही फ्रीक्वेंसी ये रिफ्लेक्ट कर देगा। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि अगर फ्रीक्वेंसी कम होनी होगी, है ना, तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा, और फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होनी होगी तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, क्योंकि वॉल भी रेस्ट पे ही है, तो न्यूमरेटर सेम रहेगा। तो ये हमारा एफ थ्री और एफ टू आ गया। अब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं। F two minus F three करें, क्योंकि हमसे यही डिफरेंस पूछा जा रहा है। तो अगर मैं F two minus F three, F two minus F three करूँ तो एफ नॉट सी अपॉन में C minus V S minus F naught C upon C plus V S होगा। सी, एफ नॉट और वी एस तीनों वैल्यू अपन को गिवन है, सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। F two minus F three की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी थर्टी हर्ट्ज। Thank you.